हेलो एवरीवन, आज हम लोग इनकम टैक्स के चैप्टर डिडक्शंस फ्रॉम GTI का question number 4 discuss करेंगे, जो कि सेक्शन 80 ई से रिलेटेड है। सेक्शन 80 ई में ये प्रोविजंस किया गया है कि अगर एजुकेशनल लोन के लिए पेमेंट किया जाता है तो उसमें जो इंटरेस्ट का पार्ट होगा उसका डिडक्शंस असेसी क्लेम कर सकता है as per provision of section 80 E और विदाउट एनी लिमिट। मीन्स जो भी इंटरेस्ट का पेमेंट किया जाएगा असेसी उसको क्लेम कर सकता है एज पर सेक्शन 80 ई। तो इस question में GTI given है seven lakh forty thousand, loan की वैल्यू गिवन है रुपीज़ सिक्स लाख, लोन का पेमेंट हुआ है सेवेंटी थाउजेंड एंड इंटरेस्ट का पेमेंट हुआ है एट्टी थाउजेंड। तो जो सेक्शन 80 ई का प्रोविज़न है उसके अकॉर्डिंग जो इंटरेस्ट का पेमेंट हुआ है उसका डिडक्शन क्लेम किया जा सकता है। तो मीन सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड आपकी GTI है, जिसमें से जो इंटरेस्ट का पार्ट है वो एट्टी थाउजेंड है, मीन्स असेसी एट्टी थाउजेंड का डिडक्शन क्लेम कर सकता है। तो एट्टी थाउजेंड लेस होने के बाद टैक्सेबल इनकम आ गई सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड। तो I think ये question आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा और एट्टी ई के प्रोविजंस भी क्लियर हो गए होंगे। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि जो एजुकेशनल लोन का पेमेंट होगा उसमें से सिर्फ इंटरेस्ट का जो पार्ट है वही डिडक्शंस आप क्लेम कर सकते हैं। Okay bye, have a nice day.